Hello friends, welcome to the success Kendra. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग bihar daroga PT EXAM 2020 के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 26 को कवर करेंगे। दोस्तों इससे पहले हम लोगों ने सेट नंबर 1 से लेकर के 25 तक को कवर कर लिया था। तो जिन साथियों ने सेट नंबर 1 से लेकर के 25 तक वाले वीडियोस को नहीं देखे हैं वो देख लीजिएगा। इन सभी वीडियो का लिंक मैंने आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आपको वीडियो के रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए आज का सेशन शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स पहला प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है, ध्यान से पढ़िएगा कि इनमें से कौन सा शहर हाल ही में उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी बना है। तो देखिए 5 सेकंड के अंदर में आप लोग आंसर दे दीजिएगा। और ये जितने भी करंट अफेयर्स के प्रश्न हैं, जब हम लोगों ने 2020 के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को कवर कर रहे थे तो हमने कवर कर लिया है। हम लोगों ने अब तक करंट अफेयर्स के टेस्ट नंबर 27 तक को कवर कर लिया और हमारा यह सीरीज़ कंटिन्यू रहेगा, ध्यान रखना। अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। सही आंसर इसका हो जाएगा option D Gairsain. Next question देखिएगा कि हाल ही में जारी हुई टाइम पत्रिका की सूची में इंदिरा गांधी को किस वर्ष के लिए वुमेन ऑफ the year करार दिया गया है? तो ये दिया गया है वर्ष 1976 के लिए। तीसरा प्रश्न है और अपना स्कोर कमेंट करके लास्ट में ज़रूर बता दीजिएगा। हाल ही में कुपोषण मुक्त भारत बनाने के लिए एक अभियान शुरू किया गया है जो है, तो ये अभियान है सुपोषित माँ अभियान। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि किस राज्य को छियासठवें फिल्म पुरस्कार समारोह में most film friendly state award से नवाजा गया था? तो ये नवाजा गया है उत्तराखंड को। 5 नंबर देखिए कि निम्न में से किस धर्म का कोई धर्म ग्रंथ नहीं है? तो ये है शिंटोइज्म धर्म और इस धर्म का संबंध मुख्यतः जापान से है, ध्यान रखिएगा जरूर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि महारानी विक्टोरिया ने भारत की महारानी की उपाधि किस वर्ष धारण की थी? तो ये 1877 ईस्वी में धारण की थी। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना है। चलिए, और इन्हें जो है कैसर हिंद की उपाधि भी दी गई थी। लॉर्ड लिटन के समय में, लॉर्ड लिटन के समय में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था 1877 में और इसी में इन्हें कैसर हिंद की उपाधि भी दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि किस भारतीय अभिनेत्री को हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो मेंटल हेल्थ अवेयरनेस के लिए दीपिका पादुकोण को दिया गया है। ओलंपिक ध्वज की पृष्ठभूमि का रंग क्या है? तो ओलंपिक ध्वज की पृष्ठभूमि का रंग जो है सफ़ेद है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। और सिल्क से बने इस ध्वज के मध्य में ओलंपिक प्रतीक के रूप में 5 रंगीन चक्र हैं, ठीक है, 5 रंगीन चक्र हैं, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें हम इसकी तो नीला चक्र जो है ये यूरोप महादेश को जो है का उसका प्रतीक है। एशिया का प्रतीक पीला चक्र है, अफ्रीका का प्रतीक काला चक्र है, ऑस्ट्रेलिया का प्रतीक हरा चक्र है और उत्तरी तथा दक्षिणी अमेरिका का प्रतीक लाल चक्र है। ओलंपिक ध्वज को सर्वप्रथम 1920 में, याद रखिएगा 1920 में अगर बात करें तो एंटवर्प ओलंपिक में जो है फहराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा कि पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अनुसार पिछले पाँच वर्षों में भारत में वन क्षेत्र में बताना है आपको वृद्धि हुई है या फिर कमी हुई है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, एक प्रतिशत की वृद्धि हुई है। आइलैंड ऑफ पर्ल या फिर पर्ल ऑफ आइलैंड कहाँ स्थित है? तो ये बहरीन में है। हेरिंग पॉन्ड किसको कहा जाता है? तो आपको पता होगा ये कहा जाता है अटलांटिक महासागर को, और अटलांटिक महासागर का आकार जो है एस के आकार की तरह है। अगला क्वेश्चन देखिए, डच ऑफ इंडीज कहाँ है? तो ये डच ऑफ इंडीज जो है इंडोनेशिया को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? इंडोनेशिया को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number thirteen, the gardener पुस्तक के लेखक कौन है? The gardener ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है रविंद्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चौदह, प्रश्न है कि 20 से 28 नवंबर 2019 के दौरान गोवा में संपन्न पचासवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किसे विशेष स्वर्ण जयंती पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये रजनीकांत को किया गया है। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर यहाँ से पंद्रह है कि मिशन शक्ति क्या है? तो देखिए मिशन शक्ति जो है यह भारत का एंटी सैटेलाइट मिसाइल परीक्षण है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीते 21 से 23 नवंबर के दौरान ग्लोबल बायो इंडिया समिट 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये किया गया है नई दिल्ली में। सत्रह नंबर प्रश्न है कि किसने 1926 में दूरदर्शन का आविष्कार किया था? तो जे एल बेयर्ड ने किया था। Option A John L Baird ने किया था। भारत द्वारा समुद्री सैन्य क्षमता में बढ़ोतरी करने के लिए किस जंगी बेड़े को समुद्र में उतारा जा सकता है? किस जंगी बेड़े को समुद्र में उतारा जा सकता है? तो ये कलावरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि मुझे मालूम नहीं है कि मैं विश्व को कैसा लगता हूँ, लेकिन मैं खुद को एक छोटा सा लड़का मानता हूँ जो समुद्र के तट पर खेल रहा है और जो अन्य साधारण पत्थरों की अपेक्षा सुंदर पत्थर और शैल ढूंढ लेता है, जबकि सत्य का महान सागर सामने है जिसकी अभी तक खोज नहीं की गई है। यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है ये न्यूटन का है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोफी विलोस किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त की गई हैं? तो ये पहली महिला प्रधानमंत्री हैं, इसीलिए इंपॉर्टेंट है, ये बेल्जियम की बनी है। देश के पहले लोकपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पीसी चंद्र को किया गया है, यानी पिनाकी चंद्र घोष को किया गया है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा बाईस नंबर। बाईस नंबर है कि आर सी ई पी का आपको फुल फॉर्म बताना है। तो इसका फुल फॉर्म होता है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध शहर न्यूयॉर्क का वास्तुकार कौन है? तो देखिए न्यूयॉर्क जो है ये हडसन नदी के किनारे स्थित है। पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, ये भी पूछा जाता है किस नदी के किनारे है, तो हडसन नदी के किनारे है, ठीक है। और इसके जो वास्तुकार हैं ये हैं मिनोरू याबास्की, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आपने सुना होगा स्टैचू ऑफ लिबर्टी ये कहाँ है? न्यूयॉर्क में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सबीना एयरलाइंस किस देश की सेवा है?
तो ये जो है बेल्जियम की है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये तीन कथन दिए हैं, एक एक करके आप पढ़ लीजिए। सही आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। तीनों कथन जो है इसमें से सही हैं। ए के फोर्टी सेवन का आविष्कार किसने किया था? तो मिखाइल क्लासिनकोव ने किया था और ये कहाँ के हैं? रूस के हैं। जगह भी पूछा जाता है कभी कभी। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री द्वारा संसद में दी गई जानकारी के अनुसार देश में वर्तमान में टाइगर की संख्या कितनी है? तो सही आंसर हो जाएगा उनतीस सौ छिहत्तर और सबसे ज़्यादा टाइगर की संख्या मध्य प्रदेश में है, उसके बाद कर्नाटक में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2021 के लिए किस तिथि को आधार तिथि घोषित किया गया है? तो 1 मार्च 2021 को किया गया। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अमेरिका के मशहूर फैशन मैगजीन जीक्यू ने निम्नलिखित में से किस दस किसे दशक का सबसे स्टाइलिश पुरुष चुना है? तो ये चुना किसको है? रोजर फेडरर को चुना है। रोजर फेडरर कहाँ के हैं? स्विट्जरलैंड के हैं। ये मशहूर टेनिस खिलाड़ी हैं, ध्यान रखिएगा। हाल ही में किस एनर्जी कंपनी ने भारत के सौर ऊर्जा निगम एस ई सी आई से 8 गीगावाट की सौर परियोजनाओं को विकसित करने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा सौर अनुबंध हासिल किया है? तो ये किया है Renew Power Ventures. Option D correct answer हो जाएगा। इकतीस नंबर देखिए कि कौन सी वह रेखा है उस क्षेत्र वन सीमा बनाती है जहां सूर्य जून में संक्रांति के समय कभी नहीं डूबता है और दिसंबर संक्रांति के दौरान उगता नहीं है? तो यह है आर्कटिक वृत्त, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विषुवतीय वन सबसे अधिक पाया जाता है, तो ये पाया जाता है अमेजन बेसिन में। क्रोनोग्राफ का प्रयोग होता है, तो क्रोनोग्राफ का प्रयोग देखने और प्रायः सूर्य के प्रभामंडल के चित्रण में होता है, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। जीवन के रासायनिक विकास को किसने प्रस्ताव रखा था? तो ये रखा था ओपेरिन ने। अगर हम बात करें डार्विन, लैमार्क और इसके बाद बात करते हैं डार्विन, लैमार्क और डिब्रिज की, तो इन्होंने किसकी अवधारणा प्रस्तुत की थी? तो इन्होंने जो है याद रखिएगा जैव विकास के संबंध में अवधारणा या कहिए परिकल्पनाओं का प्रस्तुतिकरण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि दूरबीन की आवर्धन क्षमता को बढ़ाने के लिए फोकस दूरी, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, आंख के लेंस की कम करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए छत्तीस नंबर, छत्तीस नंबर प्रश्न है कि एक वस्तु एक वृत्त का चक्कर लगा रही है तब, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन सी हो जाएगा, इसकी गति बदलती रहती है। पदार्थ के अणुभार की गणना की जा सकती है माप कर, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो बताइए सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा वाष्प घनत्व। अगला क्वेश्चन देखिए thirty eight number, thirty eight number प्रश्न है कि ब्राउन रिंग परीक्षण का प्रयोग किया जाता है, तो ब्राउन रिंग परीक्षण का प्रयोग किया जाता है नाइट्रेट्स के विश्लेषण के लिए। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोलिस परीक्षण का प्रयोग होता है, तो मोलिस परीक्षण का प्रयोग जो होता है ये होता है घोल में कार्बोहाइड्रेट की पहचान करने के लिए। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना आपको।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि टेबल साल्ट का रासायनिक नाम क्या है? तो टेबल साल्ट का रासायनिक नाम होता है सोडियम क्लोराइड, ठीक है, sodium chloride, option D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्तनपायी जीवों में निषेचन यानी गर्भाधान कहाँ होता है? 41 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डिम्ब वाहिनी नली में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 42 नंबर। 42 नंबर है कि डायफ्राम किसमें सहायक होता है? डायफ्राम जो है ये किसमें सहायक होता है? तो डायफ्राम जो है श्वसन में सहायक होता है। किसमें सहायक होता है? श्वसन में सहायक होता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड्स ये मैथ का प्रश्न है, नहीं माफ़ कीजिएगा, ये जीके करंट अफेयर्स का। हाल ही में केंद्र सरकार ने 2020-21 के लिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत कितने राशि का आवंटन किया है? तो ये किया है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इंग्लैंड का दौरा करने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? तो ये थे राजा राम मोहन राय, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, राजा राम मोहन राय, ध्यान रखिएगा। 1833 ईस्वी में ब्रिस्टल में राजा राम मोहन राय की मृत्यु हो गई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, और दादा भाई नौरोजी प्रथम भारतीय हैं जो कि फिंसबरी से लोकसभा की प्रतिनिधि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में डाक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 9 अक्टूबर के दिन मनाया जाता है, कहीं कहीं आपको 10 भी मिलेगा, ठीक है, लेकिन 9 ज़्यादा आप प्रीफर कीजिएगा, 9 अक्टूबर को ही मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि राष्ट्रीय पशु के रूप में बाघ को कब स्वीकार किया गया था? राष्ट्रीय पशु के रूप में तो ये 1972 में, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, और इसका रासायनिक ये वैज्ञानिक नाम आपको पता है क्या होता है? पैंथेरा टाइग्रिस होता है। राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? कमल है। चलिए भारत के राष्ट्रगान के लघु रूप को गाने की अवधि क्या है? राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे राष्ट्रगान पूछा जा रहा है, राष्ट्रगान क्या है? जन गण मन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसके गायन में कितने समय लगता है? तो लघु समय, तो ये 20 सेकंड का समय लगता है, ठीक है। चलिए ये 20 सेकंड का समय लगता है, यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि 13 अप्रैल 1977 से भारत रत्न पुरस्कार बंद कर दिया गया था। 1980 में प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा इसे पुनः शुरू किए जाने के पश्चात इस पुरस्कार से सर्वप्रथम किसे विभूषित किया गया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मदर टेरेसा को दिया गया था। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। 1977 में मदर टेरेसा, 1977 में बंद कर दिया गया था जैसे कि यहाँ बताया गया, और 1980 में मदर टेरेसा को दिया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कौन से नृत्य गरीबों की कथकली कही जाती है?
तो ये कही जाती है Ottathullal. Option A correct answer हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत रत्न 2015 से सम्मानित भूपेन हजारिका का संबंध किस क्षेत्र से है? तो भूपेन हजारिका का संबंध जो है ये किससे है, आप सभी को पता भी होगा। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पार्श्व गायन से। और ये कहाँ के थे? असम के। वैश्विक नवाचार मैपिंग और अनुसंधान कंपनी स्टार्टअप द्वारा तैयार country global ranking of startup ecosystem 2020 में भारत की रैंक क्या है? जिसमें भारत की रैंक है तेईसवां। भारत में सबसे ऊंची जैन संत गोमतेश्वर की प्रतिमा कहाँ है? तो ये श्रवण बेलगोला कर्नाटक में है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 53, प्रश्न है कि किस गवर्नर जनरल ने भारत में अंग्रेजी की पढ़ाई की शुरुआत किया था? तो ये किसने किया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने किया था। इसने शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी बनाया था मैकाले की अनुशंसा पर, यह भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, सती प्रथा को इसने ही समाप्त किया था राजा राम मोहन राय के सहयोग से। अगला क्वेश्चन देखिए, मराठा शासन के आरंभिक दशकों में भू राजस्व मापने की सर्वाधिक प्रचलित इकाई क्या थी? बताइए। तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी काठी थी। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा क्या थी? काठी थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन हमारा पचपन नंबर है कि मार्च सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में मंगलोर की संधि किसके प्रभाव में हुई थी? तो सत्रह सौ चौरासी में मंगलोर की संधि लॉर्ड, यहाँ पे ऑप्शन नंबर मकार्टने के जो है प्रभाव प्रभाव में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है हमारा छप्पन नंबर की बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा के अंतर्गत बुद्ध बोधिसत्व की पत्नी का क्या नाम था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तारा नाम था। याद रखिएगा क्या नाम था? तारा नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि कुमार संभव में, ये जो कुमार संभव में किसके जन्म का वर्णन है? तो कार्तिकेय की, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा कार्तिकेय की, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 58, क्वेश्चन नंबर 58 है कि बिजली तथा नवीन एवं अक्षय ऊर्जा राज्य मंत्री आर के सिंह द्वारा भविष्य में एक मजबूत और लचीली ऊर्जा प्रणाली बनाने के लिए किस पहल की शुरुआत की गई है? तो ये किया गया हैश टैग कमिट, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाल खालसा की स्थापना किसने की? बाल खालसा की स्थापना किसने की? तो कूपर सिंह ने किया था, यानी कि ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, और खालसा पंथ की स्थापना सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में किसने किया था? गुरु गोविंद सिंह ने किया था। ईस्ट इंडिया कंपनी के किस विधेयक द्वारा यूरोपीय समुदाय को दंडाधिकारी तथा आपराधिक न्यायालय के क्षेत्राधिकार से मुक्त किया गया? तो ये किया गया है ऑप्शन डी अठारह सौ बयासी में। ठीक है, अठारह सौ बयासी। अगला क्वेश्चन देखिएगा इकसठ नंबर कि भारत में दासों के निर्यात पर किसने प्रतिबंध लगाया?
तो ये लगाया था सिकंदर लोदी ने। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। बासठ नंबर देखिए, किसके शासनकाल में मुगल और मराठों के मध्य मतभेद शुरू हो गया? तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अकबर के समय में ही। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन हमारा है 63 नंबर। प्रश्न है कि किस बौद्ध दार्शनिक ने रहस्यवाद का सर्वप्रथम प्रतिपादन किया? तो ये किया था अश्वघोष ने। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। जैन दर्शन किससे संबंधित है? जैन दर्शन जो है किससे संबंधित है? तो जैन दर्शन सांख्य से संबंधित है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे 65 नंबर की तिरुचिरापल्ली किस नदी के किनारे स्थित है? तिरुचिरापल्ली किस नदी के किनारे स्थित है? तिरुचिरापल्ली जो है कावेरी नदी के किनारे जो है स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत का प्रथम नाभिकीय संयंत्र का क्या नाम है? भारत भारत का प्रथम नाभिकीय संयंत्र का क्या नाम है? तो ये अप्सरा नाम है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अड़सठ नंबर, सड़सठ नंबर देखिए, द मूवमेंट ऑफ लिफ्ट शीर्षक पुस्तक किसकी रचना है? The movement of lift important question है, थोड़ा सा समय लीजिए लेकिन बेशक इसको आप बताइए। द मूवमेंट ऑफ लिफ्ट, ठीक है, किसकी ये रचना है पूछा जाता है, तो ये मेलिंडा गेट्स की है, यानी कि option number A correct answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 68। प्रश्न कह रहा है कि भारत में स्थानीय स्वशासन का परिणाम निम्नलिखित में से किसने किया? तो लॉर्ड रिपन ने किया था, याद होगा आपको, लॉर्ड रिपन ने किया था। ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही आंसर हो जाएगा। लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में कारखाना अधिनियम लागू किया था, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में, ये भी ध्यान रखिएगा। और फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने इसको भारत की उद्धारक की संज्ञा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गीतांजलि एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक चलती है? गीतांजलि एक्सप्रेस जो है ये कहाँ से कहाँ तक चलती है? तो ये हावड़ा से मुंबई तक चलती है। क्वेश्चन नंबर 70 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 70 है। और फ्रेंड्स इससे पहले जितने भी हम लोगों ने वीडियो को कवर किया है सारे देख लीजिए, सारे वीडियो इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मैंने भेज दिया है, उम्मीद करता हूं कि आपको मिल गया होगा। अगर मिल गया है तो कमेंट में लिखकर बता दीजिएगा। कौन सा महत्वपूर्ण मानव अधिकार भारत के संविधान के अनुच्छेद 21 द्वारा सुरक्षित है? बताइएगा, अनुच्छेद 21 में क्या है? तो ऑप्शन डी है, ठीक है, जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि एक व्यक्ति अवतल लेंस का वाला चश्मा पहनता है, इस कारण सामान्यतः दूर स्थित वस्तुओं का प्रतिबिंब उसकी आंखों में कहाँ पर फोकस होगा? तो ये आसान प्रश्न है, इसका आंसर आप कमेंट में देकर बता दीजिए मुझे। बहत्तर नंबर देखिएगा कि सकल राष्ट्रीय आय और सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीएनपी और जीडीपी में क्या अंतर है?
तो सही आंसर है विदेश विदेशों से प्राप्त निबल आय का अंतर, यानी कि ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 73। प्रश्न है कि मनुष्य में रुधिर शर्करा का मात्रा सर्वाधिक कब होगी? तो भोजन के तुरंत बाद, भोजन के तुरंत बाद, याद रखिएगा। रक्त के थक्का जमाने के लिए अनिवार्य प्रोटीन कौन सा है? तो फाइब्रिनोजेन है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन थी? उच्च न्यायालय पूछा जा रहा है, ठीक है, उच्चतम न्यायालय नहीं, तो उच्च न्यायालय लीला सेठ, ठीक है। चलिए, और उच्चतम न्यायालय फातिमा बीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का नाम किस खोज से संबंधित है? तो इन्होंने पेनिसिलिन का खोज किया था, आपको पता होगा। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे हम सेवेंटी, हाँ प्रश्न हमारा रहेगा सेवेंटी सिक्स नंबर, ठीक है। प्रश्न है कि प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया था? प्रथम लोकसभा चुनाव में, तो प्रथम लोकसभा चुनाव में जो है चौदह राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मैथ का प्रश्न है, इसका आंसर मैं आपको बता दे रहा हूं क्योंकि मैथ का प्रश्न अगर हम सोल्व करने लगेंगे हम लोग तो वीडियो लंबी हो जाएगी, पाँच प्रतिशत की हानि होगी। प्रधानमंत्री के पद से पद त्याग करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो यह है मोरारजी देसाई। ऑप्शन बी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो है ये करता है कौन? 79 का ऑप्शन सी हो जाएगा भारत के राष्ट्रपति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन हमारा है अस्सी नंबर कि भारत में प्रथम जनगणना कब और किस वायसराय के शासनकाल में हुआ था? तो सबसे पहला जनगणना अगर बात किया जाए तो देखिए ये जो हुआ था पहला जनगणना ये लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुआ था अठारह सौ बहत्तर में। अगर बात किया जाए कि नियमित जनगणना जो है जो प्रत्येक दस वर्ष के अंतराल पर होती है ये अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के समय से शुरू हुई थी, ठीक है फ्रेंड्स, इसको भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, इक्यासी नंबर, इक्यासी नंबर प्रश्न है कि स्वराज की गंध से खाली स्थान है, मेरे नथुने फटने लगे हैं, यह कथन किसका है? तो बताइएगा यह कथन किसका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यह कथन जो है महात्मा गांधी की है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए 82 नंबर प्रश्न है कि सुभाष चंद्र बोस को, सुभाष चंद्र बोस का कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सभापति के रूप में निर्वाचन हुआ था? तो ये हुआ था हरिपुरा अधिवेशन में। Option number B correct answer हो जाएगा, हरिपुरा अधिवेशन में, ठीक है, 1938 में। और उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी के कांग्रेस अधिवेशन में भी इन्हें ये भी यही जो है अध्यक्ष बने थे। तो उन्नीस सौ अड़तीस हरिपुरा और उन्नीस सौ उनचालीस त्रिपुरी, ठीक है, दोनों ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन मैथ का है और आसान प्रश्न है, इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 10 दिन। 1912 में बिहार में प्रथम बार कांग्रेस का अधिवेशन निम्नांकित में से कहां पर आयोजित किया गया था? 1912 में पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा 1912 में कहाँ हुआ था? तो ये बांकीपुर में हुआ था। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा बांकीपुर में। और इसकी अध्यक्षता आर एन माधोलकर ने किया था, ठीक है, आर एन माधोलकर ने किया था, ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि बिहार से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्रश्न है कि मैथ का प्रश्न है, आसान प्रश्न है, आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 25% इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि सुभाष चंद्र बोस को जो है किस छद्म नाम से कोलकाता से काबुल पहुंचे थे? तो ये पहुंचे थे जियाउद्दीन नाम से, यानी कि option number A correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, और सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो देशबंधु चितरंजन दास थे इनके राजनीतिक गुरु, याद रखिएगा। और सुभाष चंद्र बोस के सर्वप्रथम नेताजी किसने कहा था? तो एडोल्फ हिटलर ने कहा था। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि USAID ने स्वस्थ एवं ऊर्जा कुशल भवन के लिए किस संगठन के साथ समझौता किया है? तो ये किया है EESL, ठीक है, EESL के साथ में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि बिहार में धातु प्रस्तुर युगीन अवशेष मिले हैं। तो बिहार में धातु प्रस्तर युगीन अवशेष जो मिले हैं ये कहाँ से मिले हैं? ये मिले हैं रामपुरवा चंपारण से। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भूमध्य सागरीय क्षेत्र में भारी वर्षा कब होती है? भूमध्य सागरीय क्षेत्र में भारी वर्षा कब होती है? तो शीत ऋतु में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि बिहार में कौन सा जनपद झारखंड से अंतर्राज्य सीमा नहीं बनाता है? तो ये जो है बक्सर नहीं बनाता है, गया, जमुई और नवादा जो है बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा नाम उस अधिनियम का है जो भारत की विदेशी मुद्रा नियंत्रित करता है? तो भारत का विदेशी मुद्रा जो है फेमा नियंत्रित करता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा नाइन्टी बी वन का, ठीक है, फेमा, फेमा कानून है या अधिनियम है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा 92 नंबर, 92 नंबर मैथ का प्रश्न है फ्रेंड्स, इसको आप लोग स्वयं इसको हल करिए और आंसर बताइएगा। 25.66 मिनट। भारत की राष्ट्रीय आय का अनुमान अनु, अनुमापन करने वाला अभिकरण कौन है? तो ये जो अभिकरण है ये आपसे पूछा जा रहा है ये कौन है? तो ये जो है ये है एस सी ओ, ठीक है, याद रखिएगा एस सी ओ इम्पोर्टेंट है, पूछा माफ़ कीजिएगा सी एस ओ है, मैंने उल्टा लिख दिया है, सी एस ओ है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, क्लियर है। चलिए, बहुचर्चित रहे प्रो डी टी लकड़ा वाला फॉर्मूले के संबंध निम्नलिखित में से किससे है?
तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, निर्धा-, निर्धनता रेखा के निर्धारण से। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि एंटीजन और एंटीबॉडी जो है के अध्ययन को कहते हैं। तो एंटीजन और एंटीबॉडी के अध्ययन को कहा जाता है serology. Option C correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि आधुनिक आवर्त सारणी किस प्रकार आधारित है। आधुनिक आवर्त सारणी पूछा जा रहा है, इसका आंसर आप लोग अभी कमेंट में देकर बताइए। आधुनिक आवर्त सारणी पूछा जाता है और एक सिंपल जो है आवर्त सारणी अगर पूछा जाए तो दोनों में अंतर है, आप बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, बहुत ही आसान प्रश्न है। 97 नंबर देखिएगा कि विज्ञान की शाखा ओनिरोलॉजी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। तो इसका अध्ययन जो है स्वप्न का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। ओनिरोलॉजी का अध्ययन जो है स्वप्न का अध्ययन कहलाता है। वह भारतीय टेनिस खिलाड़ी कौन है जिसे I T F, ठीक है, world tennis tour player men's panel में खिलाड़ी सदस्य के रूप में चुना गया है? तो यह है निक्की पुनाचा, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र में पांच महाशक्तियां निषेधाधिकार का उपयोग किसमें करती हैं? तो सही आंसर इसका हो जाएगा 99 का ऑप्शन नंबर बी, सुरक्षा परिषद में, ठीक है। आपने वीटो पावर सुना होगा। और ये जो पांच अस्थायी सदस्य हैं ये कौन-कौन से हैं? तो ये है रूस है, अमेरिका है, ब्रिटेन है, फ्रांस है और चीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ का है, इसका आंसर मैं बता देता हूं, आप लोग स्वयं इसको हल करने का प्रयास कीजिएगा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 15% का लाभ होगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना से ज़्यादा हो सके इसको शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.